हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नगर विकास मंत्री ए.के. शर्मा ने नगरीय जीवन को बेहतर और स्वच्छ बनाने के दिए निर्देश। जिलाधिकारी के निर्देश पर अवैध शराब माफिया पर कार्रवाई, करोड़ों की संपत्ति हुई कुर्क। नगर पालिका ने निकाय चुनाव से पहले कराया नाले का निर्माण, निर्माण कार्यों में हो रहा भ्रष्टाचार। जिलाधिकारी के निर्देश पर आबकारी विभाग ने शराब की दुकान में जांच, दो दुकानों में ओवर रेटिंग करते मिले दुकानदार। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में काला दिवस मनाने वाले छात्रों की हिंदूवादी कार्यकर्ताओं ने की गिरफ्तारी की मांग। नमस्कार, मैं हूं ईशा भार्गव, स्वागत है आपका प्राइम उत्तर प्रदेश में। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों के साथ। खबर लखनऊ से है, जहां नगर विकास मंत्री ए.के. शर्मा ने नगरीय जीवन को बेहतर और वातावरण को स्वच्छ बनाने की मुहिम निरंतर चलती रहनी चाहिए। शहर में विशेष सफाई अभियान के तहत 4000 कूड़ा स्थलों की सफाई कराई गई। सार्वजनिक स्थलों, स्मारकों के सुंदरीकरण के साथ ही लाइटिंग कार्य भी कराया गया। सर्दियों से बचने के लिए शहरों में रैन बसेरों को व्यवस्थित बनाने के निर्देश भी जारी किए। नगर विकास मंत्री ने नगर सुशोभन अभियान के बिना संचालित करने के लिए पदाधिकारी और सफाई कर्मचारियों को हार्दिक शुभकामनाएं दी।
एक बहुत ही बड़ा जन आंदोलन सफाई के क्षेत्र में छेड़ा है, जिसकी बहुत ही अच्छी उपलब्धि है। आज नगर सुशोभन अभियान जो 5 तारीख से हमने शुरू किया था, उसको पूरा होने का एक हफ्ते का अभियान था, आज पूरा हो रहा था। इस अवसर पे हमने सभी को बधाई और शुभकामना दिया है। साथ ही हमने ये भी कहा है कि अभियान को पूरा न माना जाए, अभियान हमेशा निरंतर चलते रहना है। सफाई एक ऐसा कार्य है, नगर सुशोभन एक ऐसा कार्य है कि कभी रुकता नहीं है, कभी थमता नहीं है, कभी पूरा नहीं होता है। निरंतर ये कार्य हमें करते रहना है। विशेष रूप से ये कार्य करते हुए हमें नगरों की शोभा में कैसे अभिवृद्धि हो, कहीं लाइटिंग करके, कहीं पेंटिंग करके, कहीं डिवाइडर्स को सुंदर बना करके, कहीं चौराहों को सुंदर बना करके, कहीं गंदगी दूर करके, ये सारे प्रयास हमें करने हैं। उस दिशा में बहुत ही ऐतिहासिक प्रयास हो रहा है। मैंने आज सभी नगर सेवकों को अपनी ओर से बधाई दिया है और उनसे उम्मीद भी की है कि आने वाले दिनों में हम और भी बेहतर करके नगरीय जीवन को, नगर में रहने वाले लोगों के जीवन स्तर को और भी ऊंचा उठाने में हम मदद करेंगे।
खबर Hardoi से है, जहां MP MLA court ने पूर्व विधायक सत्यनारायण संतू और उसके साथ साथियों को बलपूर्वक दुष्कर्म और जमीन कब्जाने के आरोप में कार्रवाई करते हुए सभी आरोपियों को 7 साल की सजा सुनाई गई। तत्परता से साक्षीगणों को न्यायालय के समक्ष पेश करने पर एसपी राजेश द्विवेदी के कार्यों की न्यायालय ने सराहना की है, जिसके बाद पुलिस महकमे में खुशी की लहर है।
माननीय MP MLA court Hardoi द्वारा अभी हाल में ही एक केस में निर्णय दिया गया है 212/2007 थाना अतरौली का, जो कि पूर्व विधायक सत्यनारायण के विरुद्ध था। इस केस में निर्णय देते समय माननीय न्यायालय ने जिला मजिस्ट्रेट Hardoi व मेरा स्वयं का योगदान की सराहना की है, जिसमें हमने साक्षीगणों को तत्परतापूर्वक कोर्ट के समक्ष पेश किया। ये जैसा कि उत्तर प्रदेश शासन की मंशा है कि सभी ऐसे केसेस जल्दी से जल्दी निर्णित किए जाएं और पुलिस प्रशासन द्वारा साक्षियों को न्यायालय में प्रस्तुत किया जाए, उसी के क्रम में एक सराहनीय योगदान रहा है, जो कि हम चाहेंगे कि भविष्य में भी इसी प्रकार हम लोग काम करते रहें।
संभल में पुलिस ने ई कचरा जलाने वाले 2 अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया है, तो वहीं मौके से 20 कुंतल ई कचरा भी बरामद किया गया। बता दें कि एसपी चक्रेश मिश्र के निर्देश पर जनपद में कचरा जलाने वालों पर विशेष अभियान चलाया जा रहा है। पूरा मामला थाना हयात नगर क्षेत्र के गांव लहरा कम नगर का है। खबर संभल से है, जहां न्यायालय पेशी पर आई मानसिक विकलांग महिला ने जमकर हंगामा किया। पुलिस फोर्स ने काफी मशक्कत के बाद महिला पर काबू पाया। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि कुछ दिन पहले दिव्यांग महिला ने गांव किनारे बच्चे को जन्म दिया था। महिला को इलाज के लिए सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अस्पताल से फरार होने की सूचना पर महिला को पागलखाने भेज दिया गया है। Hardoi के बेहटा गोकुल थाना क्षेत्र के ग्राम खेरिया में ग्रामीणों ने परिषदीय विद्यालय का ताला तोड़कर 300 आवारा जानवर को बंद कर दिया। तो वहीं जब शिक्षक और बच्चे स्कूल पहुंचे तो ग्रामीणों ने उन्हें गेट के बाहर कर दिया। शिक्षक पूरे समय गेट के बाहर बैठे रहे। प्रधानाध्यापक प्रीति दीक्षित ने उच्च अधिकारियों को पूरे मामले की जानकारी दी है।
खबर सुल्तानपुर से है, जहां जिला अधिकारी के निर्देश पर अवैध शराब माफिया राम बहादुर सिंह पर बड़ी कार्रवाई की गई है। प्रशासन ने अवैध शराब माफिया की 42,20,000 की संपत्ति और गाड़ियां कुर्क कर ली है। जिलाधिकारी ने बताया कि अवैध शराब कारोबार के माध्यम से आरोपी ने संपत्ति अर्जित की थी। खबर गाजीपुर से है, जहां पुलिस ने 3 नशीले पदार्थों के तस्करों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने पकड़े गए तस्करों से 92 लाख का नशीला पदार्थ बरामद किया। पुलिस ने तस्करों को चेकिंग के दौरान दिलदार नगर थाना क्षेत्र के कुर्शी गांव में से गिरफ्तार किया गया है। पकड़े गए तस्करों में से 2 बिहार के हैं, जबकि एक गाजीपुर का रहने वाला है। पुलिस ने पकड़े गए बदमाशों के बाकी नेटवर्क को खंगाल रही है।
दिलदार नगर क्षेत्र इस जनपद में पहले से ही ड्रग्स की खरीद फरोख्त के लिए, स्मगलिंग के लिए बदनाम क्षेत्र है। वहाँ पे वहाँ की पुलिस को लगातार निर्देशित भी किया जाता है तथा सक्रिय भी रहती है। वहाँ पे कल दिलदार पुलिस के द्वारा 3 अभियुक्त गिरफ्तार किए गए हैं, जिनके पास भारी मात्रा में हेरोइन निकली है। करीब कुल मिला के तीनों से 915 ग्राम हेरोइन की बरामदगी की गई है। जब इनकी गिरफ्तारी हुई तो इनके खिलाफ इनमें से 2 अभियुक्त अरशद खां और नौरेज खां, इन पर गैंगस्टर का भी।
खबर गाजीपुर से है, जहां 11 दिसंबर को बघरी नहर के किनारे युवक का शव पुलिस ने बरामद किया। पुलिस अधिकारियों ने कार्रवाई करते हुए हत्या से संबंधित 2 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। अधिकारियों ने हत्या का खुलासा करते हुए कहा कि पुत्री से प्रेम प्रसंग के कारण युवक की निर्मम हत्या कर शव को नहर किनारे फेंक दिया गया था।
थाना जमनिया को सूचना प्राप्त हुई थी कि वहाँ पे एक नहर बहती है करीब 4-5 किलोमीटर दूर, उसके बराबर में एक शव पड़ा हुआ है। इस पर तत्काल जिले के सभी अधिकारियों ने निरीक्षण किया। उस समय तक अज्ञात में थी डेड बॉडी। हमारी वहाँ पे स्वाट टीम भी पहुँची। वहाँ पे कुछ जब खोजबीन की गई तो एक वॉलेट वहाँ पे मिला, पर्स, जिसके अंदर कुछ उसका ATM और आधार कार्ड मिला, जिसके आधार पर उसकी शिनाख्त की गई शव की, और वो अजय यादव नाम का एक व्यक्ति निकला जो रेवतीपुर क्षेत्र के ही।
अलीगढ़ में हिंदूवादी कार्यकर्ताओं ने अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में काला दिवस मनाने वाले छात्रों की गिरफ्तारी की मांग की है, जिन्हें भारी पुलिस बल ने धर्म समाज महाविद्यालय में ही रोक लिया। वहीं पुलिस ने रोके गए हिंदूवादी कार्यकर्ताओं को जांच के बाद मुकदमे में धारा लगाने का आश्वासन दिया है, जिसके बाद हिंदूवादी कार्यकर्ताओं ने वापसी कर ली। पूरा मामला थाना गांधी पार्क क्षेत्र में धर्म समाज महाविद्यालय का है।
दिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बाबा साहेब की पुण्यतिथि थी, उस दिन एएमयू के कुछ छात्रों ने अपने परिसर में काला दिवस मनाते हुए माननीय सर्वोच्च न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट है हमारा, उसकी निंदा करी, हमारे भारतीय संविधान की निंदा की, हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी और हमारे हिंदू सनातन धर्म पर अशोभनीय और अभद्र टिप्पणी की। उन सबको लेकर हमने एक तहरीर 7 तारीख को क्वारसी थाने में दी कि इन पर राजद्रोह की धाराओं में मुकदमा दर्ज हो, लेकिन वह सब नहीं हुआ। 72 घंटे का अल्टीमेटम दिया गया, वो पूरा हुआ। उसके बाद हमने कूच किया एएमयू के लिए कि जहां पर काला दिवस मनाया गया है वहां पर सभी हिंदूवादी संगठन, सभी लोग वहीं पर शौर्य दिवस मनाएंगे।
6 दिसंबर को अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में जो अयोध्या में निर्माणाधीन राम मंदिर के विरोध में काला दिवस अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के छात्रों द्वारा मनाया गया, जिस दौरान देश के माननीय सर्वोच्च न्यायालय का अपमान किया, बाबा साहेब का अपमान किया, प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री महोदय का अपमान किया। हमने तत्काल एक शिकायत थाना क्वारसी में एक प्रार्थना पत्र तहरीर मुकदमा दर्ज करके जेल भेजने संबंधी हम लोगों ने कहा। पुलिस प्रशासन के अधिकारियों से हमारी वार्ता हुई। आज हमारा पुलिस के अधिकारियों के पास जाने का एक प्लान था, लेकिन कल रात्रि और अब तक पुलिस के उच्चाधिकारियों से चली वार्ता के दौरान ये निष्कर्ष निकल करके आया कि निश्चित रूप से साक्ष्यों के आधार पर जो धाराएं अभी तक एएमयू के उन छात्रों पर लगाई गई हैं, उन धाराओं में परिवर्तन करके और निश्चित रूप से आने वाले एक सप्ताह के अंदर अलीगढ़ पुलिस एएमयू इंतजामिया से उन छात्रों को लेकर के जेल भेजकर एक मैसेज देने का काम करेगी।
खबर गोंडा से है, जहां फर्जी जमीन घोटाले के आरोपी सालिक राम सिंह को पुलिस ने गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया है। आरोपी की तबीयत बिगड़ने पर सुबह जिला अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया, जहां इलाज के दौरान आरोपी की मौत हो गई। आरोपी सालिक राम सिंह के शव को जिला अस्पताल की मोर्चरी में रखा गया है। पीड़ित परिजनों ने पुलिस पर हत्या का आरोप लगाया और जमकर हंगामा किया है। अलीगढ़ के थाना बन्ना देवी क्षेत्र में इंग्राहम स्कूल में एक छात्र ने स्कूल में दूसरी मंजिल से छलांग लगा दी, जिसकी 13 दिन बाद उपचार के दौरान छात्र की मृत्यु हो गई। वहीं छात्र की मृत्यु के बाद परिवार में कोहराम मचा हुआ है। इस घटना के बाद पुलिस की मौजूदगी में छात्र का पोस्टमार्टम कराया गया। जानकारी देते हुए क्षेत्रीय पार्षद ने बताया कि हमारे पड़ोस में रहने वाला कक्षा 8 का छात्र दौड़ की तैयारी कर रहा था, लेकिन विद्यालय की दो शिक्षिकाएं उस पर दबाव बना रही थी। फिलहाल पुलिस की मौजूदगी में शव को पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया गया है।
मयंक लड़का था हमारा पड़ोसी, ये जो इनग्राम स्कूल में पढ़ता था 8th class में। और जैसा बताया गया है कि दो शिक्षिकाएं इस पर दबाव बनाए हुए थी। ये दौड़ की तैयारी कर रहा था और वो मैडम इनको दौड़ में नहीं जाने दे रही थी। उस डिप्रेशन में आके तो ये कदम उठाया बच्चे ने।
चैपल के बाद बच्चे अपने अपनी क्लासेस में गए और क्योंकि हमारे यहाँ एथलेटिक मीट हो रही है तो जो सेलेक्टेड हाउस के बच्चे थे वो अपने ग्राउंड पे चले गए प्रैक्टिस करने के लिए, और जो बच्चे सेलेक्टेड नहीं थे या जो शैतान बच्चे थे वो अपने अपनी क्लासेस में रुक गए। यहाँ पर टीचर ने जो क्लास में थी उन्होंने एक ये था रील बनाई थी बच्चे ने क्लास में ही अराउंड 2-3 डेज बैक। तो वो टीचर ने उसके लिए जो बच्चा डांस कर रहा था उसको भी चेक किया और दो बच्चे थे उनको भी चेक किया, जिसमें कि एक ये था। लेकिन इस मयंक से एक शब्द भी टीचर ने नहीं कहा, जो कुछ भी कहा वो कहा जो बच्चा डांस कर रहा था।
खबर संभल से है, जहां जमीयत उर राइन का सम्मेलन आयोजित हुआ। कार्यक्रम में नगर पालिका परिषद चेयरमैन पद के प्रत्याशी अशरफ किदवई का फूल माला पहनाकर स्वागत किया गया। इस दौरान हाजी अशरफ ने कहा कि अपनी सियासी ताकत को मजबूत करना होगा ताकि राइन किदवई समाज की तरक्की हो सके। सियासत में आए ताकि बिरादरी और दिगर बिरादरी का अब तक जो प्यार और समर्थन मिल रहा है हमेशा आभारी रहे। कार्यक्रम में मंडल अध्यक्ष जकी राइन, मंडल महासचिव राशिद राइन, मुरादाबाद सदर इमरान राइन समेत राइन और किदवई समाज के गणमान्य व्यक्ति उपस्थित रहे। खबर गाजीपुर से है, जहां तबादले से नाराज जिला जेल के दो बंदी रक्षकों ने धरना प्रदर्शन किया। बंदी रक्षकों ने जेल अधीक्षक पर गलत तरीके से ट्रांसफर करने का आरोप लगाया है। इस दौरान बंदी रक्षकों ने जेल अधीक्षक पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया और कहा कि जिला जेल के अंदर जेल मैनुअल पालन नहीं किया जा रहा। जेल अधीक्षक ने सभी आरोपों को सिरे से खारिज करते हुए कहा कि दोनों बंदी रक्षकों का आचरण बेहद अनुशासनहीन और खराब है, जिसके कारण दोनों बंदी रक्षकों पर दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। अधिकारियों पर दबाव बनाने के लिए दोनों पहले भी ऐसा कृत्य करते रहे हैं।
कारागार के अधीक्षक महोदय द्वारा जब भ्रष्टाचार में लिप्त होने के कारण प्रार्थी का एक वर्ष से लगातार शोषण कर रहे हैं। इनके शोषण से इतना उत्पीड़न हो गया कि बीच में प्रार्थी अपना इस्तीफा भी इनको दे चुका है।
आईजी को, डीएम साहब को, कप्तान साहब को सभी सूचनाएं बराबर देता रहा, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। दिनांक 8 को मैं ड्यूटी दे के 11 बजे यहाँ से गया, 1:30 बजे दिन में इनके द्वारा 2 सिपाही भेज के मेरे दरवाजे पे बलपूर्वक रिलीजिंग आदेश चप्पा करा दिया, जो बरेली के लिए प्रशासनिक आधार पर ट्रांसफर किया गया। मैं यही जानना चाहता हूं कि अधीक्षक महोदय जो मेरे ऊपर आरोप लगाए हैं उसको सिद्ध कर दें, मैं इनकी बात मान के तुरंत डाकेट लेके चला जाऊंगा।
जेल में मोबाइल इस समय ना के बराबर है। उच्चाधिकारियों द्वारा प्रत्येक माह जो है डीएम साहब, एसपी साहब के द्वारा निरीक्षण भी किया जाता है। लेकिन कुछ घटनाएं इस तरह की हुई कि हमारी मेन वाल की ऊंचाई कम है, उनके द्वारा निषिद्ध वस्तु फेंकी गई, उसको हमने उसके लिए जो है सुसंगत धाराओं में मुकदमा भी दर्ज कराया है।
खबर Hardoi से है, जहां नगर पालिका रेलवेगंज में चुनाव से पहले नाले का जीर्णोद्धार कराया जा रहा है। दुकानदारों को बिना सूचना के कार्य कराने से दुकानदारों को काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। स्थानीय निवासियों ने नगरपालिका पर निर्माण कार्यों में घटिया सामग्री के प्रयोग करने का आरोप लगाया है। सिटी मजिस्ट्रेट सदानंद गुप्ता ने कहा कि नाले के निर्माण कार्य की शिकायत प्राप्त हुई है। तत्काल प्रशासन नाले के निर्माण में प्रयोग हो रहे सामान की जांच कराई जाएगी। संबंधित ठेकेदारों पर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।
वास्तविक तौर पर आपके द्वारा ही अधोमानक निर्माण होने के बारे में जानकारी दी गई है। हम लोग गंभीरता से इस प्रकरण को लेंगे और अभी तत्काल आधे घंटे के अंदर हमारा कोई जिम्मेदार अधिकारी, चाहे नगर पालिका परिषद के अधिशासी अधिकारी होंगे, चाहे मैं स्वयं या मैं एसडीएम से जांच करा करके जो भी खराब मटेरियल है तत्काल उसको रिप्लेस कराया जाएगा और मानक व गुणवत्ता से किसी भी प्रकार का समझौता हम करने ही नहीं देंगे।
खबर देवरिया से है, जहां देहरी गांव निवासी रामू सिंह ने जिलाधिकारी जितेंद्र प्रताप सिंह से न्याय की गुहार लगाई है। उन्होंने बताया कि उदय प्रताप सिंह गांव में आरा मशीन का संचालन करता है। दबंगई के बल पर हरे भरे पेड़ तक काट देता है। कई बार थाने में शिकायत की पर राजनीतिक पहुंच के चलते कोई कार्रवाई नहीं हुई।
देवरिया आए हैं डीएम साहब से मिलने के लिए। हमारे यहाँ डेहरी सतराव में एक उदय प्रतापपुर पिंटू जो गैंगस्टर और जो है गुंडा किस्म का प्रवृत्ति का आदमी है, वह जो है अवैध आरा मशीन चलाता है, सबको जो है धमकी देता है, मारता पीटता है, हम लोगों को भी परेशान करता है। कोई ऐसा नहीं है जिसको वो जो है मारा ना हो। यहाँ तक कि जो है बहुत ऐसे लोग हैं जिनका जो है थाने में रिपोर्ट ही नहीं, डर के मारे कोई लिखवाता है। यहाँ जो है सर हम डीएम साहब को 1 साल से गुंडा एक्ट के लिए दिए थे, उसके ऊपर गुंडा एक्ट लगाया जाए। उसका 2 शस्त्र था, उसको जो है 204 और एक 4336 इस टाइप दो है। तो एक जो है गांव से बनाया है और एक ठठेरी गली से बनाया है।
एक साल से डीएम साहब के यहाँ गुंडा एक्ट की कार्रवाई लंबित है और वो जिसके खिलाफ हम लोग गुंडा एक्ट की कार्रवाई करा रहे हैं वो गैंगस्टर लायक है।
क्या नाम है उसका?
उदय प्रताप उर्फ पिंटू, उदय प्रताप सिंह उर्फ पिंटू,
कैसे लायक कैसे है?
उसका रिकॉर्ड है थाने से सारे। हम लोग वो RTI के थ्रू मांगे हैं और दिए हैं, एक साल से पेंडिंग है, अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। एक उसके पास दो शस्त्र था, एक शस्त्र लाइसेंस 204 था, जिसको इसके पहले डीएम साहब फरवरी 2021 में निलंबित कर दिए। एक और शस्त्र है जो फ्रॉड गलत पते पर यहाँ ठठेरी गली देवरिया से बनवाया है, जिसका मतलब ठठेरी गली देवरिया में कोई न तो निवास है न मालिकाना हक है, फ्रॉड पता देकर बनवाया गया है, वो भी डीएम साहब के यहाँ लंबित है एक साल से, अभी तक उस पर भी कोई।
खबर बुलंदशहर से है, जहां जिलाधिकारी के निर्देश पर आबकारी विभाग ने बियर की दुकानों में ओवर रेटिंग करने वाले सेल्समैन को गिरफ्तार किया है। आबकारी विभाग के अधिकारी ग्राहक बनकर अहमदगढ़ में बियर और खानपुर में देसी शराब की दुकान पर पहुंचे, जहां बड़ी मात्रा में दुकानदार ओवर रेटिंग करते पाए गए। आबकारी विभाग ने सेल्समैनों को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।